नमस्कार दोस्तों, आज हम बारहवीं कक्षा के गणित का अध्याय 11 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है त्रिविमीय ज्यामिति, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री। इस अध्याय को हमने नौ भागों में बांटा है। आज हम इस अध्याय का भाग एक पढ़ने वाले हैं। तो आइए देखते हैं कि आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इस अध्याय की भूमिका तथा रेखा के दिक कोसाइन और दिक अनुपात, यानी कि direction cosines and direction ratios of a line. तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं हम हमारा आज का भाग। इस अध्याय को शुरू करने से पहले हम कुछ परिचय जान लेंगे थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री अर्थात त्रिविमीय ज्यामिति का, जो कि होती है कि जो रेक्टेंगुलर कार्टेशियन होते हैं उसके जो कोऑर्डिनेट एक्सिस होती है वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस होती है। यानी कि आप इस आकृति में देखकर ये समझ पा रहे होंगे कि जो कोऑर्डिनेट एक्सिस है वो तीनों ही म्यूचुअली परपेंडिकुलर लाइंस है, जिसे हम कहते हैं X axis, Y axis and Z axis. और उन एक्सिस के जो पेयर के कोऑर्डिनेट प्लेन्स होते हैं वो होते हैं X Y plane, Y Z plane and Z X plane. इसके बाद ये जो तीन कोऑर्डिनेट प्लेन है वो स्पेस को डिवाइड करते हैं एट पार्ट्स में, जिसे हम कहते हैं ऑक्टेंट्स, यानी कि अष्टांश। और अगर हमें किसी पॉइंट को लिखना होगा तो हम उसके कोऑर्डिनेट्स ट्रिपलेट के फॉर्म में लिखते हैं, like x comma y comma z. साथ ही अगर कोई पॉइंट x axis पे है तो वो x comma zero comma zero के फॉर्म में लिखी जाएगी। अगर कोई पॉइंट y axis पे है तो वो zero comma y comma zero के फॉर्म में लिखा जाएगा। और अगर कोई पॉइंट z axis पे है तो वो zero comma zero comma z के फॉर्म में लिखा जाएगा। और उन एट ऑक्टेंट्स के जो साइंस होंगे वो आपको इस इमेज में दर्शाया गया है। तो दोस्तों ये थी कुछ बेसिक जानकारी अर्थात इंट्रोडक्शन थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री का। आइए देखते हैं कि हम बारहवीं कक्षा में इस अध्याय में क्या सीखेंगे। तो दोस्तों इस अध्याय में हम जानेंगे दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के दिक कोसाइन और दिक अनुपात, और साथ ही विभिन्न स्थितियों में अंतरिक्ष में रेखाओं और तलों के समीकरण हम किस प्रकार से ज्ञात करते हैं ये सीखेंगे। इसके बाद हम जानेंगे दो रेखाओं, दो तलों और एक रेखा और एक तल के बीच का कोण। इसके बाद हम इस अध्याय में जानेंगे दो विषमतलीय रेखाओं के बीच न्यूनतम दूरी और एक तल की एक बिंदु से दूरी के विषय में विचार विमर्श करेंगे।
इसके बाद ये सभी जो परिणाम हमारे आ जाएँगे, उसमें हम अधिकांश परिणामों को सदिशों के रूप में प्राप्त करेंगे, यानी कि जो भी हमारे रिजल्ट्स आएँगे, उन्हें हम वेक्टर्स के फॉर्म में भी फाइंड करेंगे। इसके बाद हम उन्हें कार्तीय रूप में भी अनुवाद करेंगे, यानी कि उसके बाद हम उसका कार्टेशियन फॉर्म भी देखेंगे कि किस प्रकार से हम उन्हें ज्ञात करते हैं। तो दोस्तों, ये सब जानकर आप समझ पा रहे होंगे कि इस अध्याय में हमारा बहुत ही ज़्यादा रोल अगर किसी लास्ट चैप्टर का है तो वो होगा हमारा वेक्टर चैप्टर। वेक्टर चैप्टर का हम यहाँ पर बहुत ही उपयोग करेंगे, जिससे कि आपको थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री के बहुत सारे तथ्य अच्छी तरह से समझ आ जाए। और साथ ही यहाँ पर इस अध्याय में हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इमेजिन करने की। यहाँ पर आपको उन चीज़ों को अपने दिमाग में इमेजिन करना पड़ेगा और फिर आप उनके रिजल्ट्स को समझ पाएँगे कि ये किस प्रकार से आपको ज्ञात हुआ है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं हम हमारा इस अध्याय का पहला भाग, जो कि है रेखा के दिक कोसाइन और दिक अनुपात, यानी कि direction cosines and direction ratio of a line. दोस्तों, डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियोज के बारे में आपने वेक्टर चैप्टर में भी पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर अब हम देखेंगे लाइन का। तो आइए देखते हैं कि लाइन के केस में डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियो क्या होता है। तो दोस्तों, मान लीजिए कोई डायरेक्टेड लाइन है जो कि पास कर रही है ओरिजिन से, मान लीजिए वो लाइन L है। यहाँ पर ये जो लाइन L है, ये यहाँ पर X, Y और Z axis के साथ में एंगल्स बना रही है, अल्फा, बीटा और गामा। तो दोस्तों, ये जो एंगल्स होते हैं इन्हें हम कहते हैं डायरेक्शन एंगल्स, और इनके जो कोसाइंस होते हैं उन्हें हम कहते हैं डायरेक्शन कोसाइंस, यानी कि cos alpha, cos beta, cos gamma are the direction cosines of the directed line L, यानी कि मूल बिंदु से गुजरने वाली सदिश रेखा L द्वारा x, y और z अक्षों के साथ क्रमश अल्फा, बीटा और गामा बनाए गए कोण दिक कोण कहलाते हैं, और इन कोणों का कोसाइन यानी कि cos अल्फा, cos beta और cos gamma रेखा L के दिक कोसाइंस कहलाती हैं। आइए दोस्तों, अब हम एक दूसरा केस देखते हैं। अब मान लीजिए कि यहाँ पर जो हमारा L है उसकी डायरेक्शन को हमने रिवर्स कर दिया है। तो दोस्तों, जब हमने उसके डायरेक्शन को रिवर्स किया तो उनके जो डायरेक्शंस एंगल होंगे वो क्या हो जाएँगे? वो हो जाएँगे pi minus alpha, pi minus beta and pi minus gamma.
तो ऐसे केस में हमारे जो डायरेक्शन कोसाइंस होंगे, उनके साइंस भी बदल जाएँगे। चलिए, अब हम एक और केस देखते हैं। अगर कोई दी गई लाइन ओरिजिन से पास हो रही है और उसके डायरेक्शन कोसाइन हमें फाइंड करने हैं तो उसे हम किस तरह से फाइंड करेंगे? तो दोस्तों, उसे हम फाइंड करेंगे उसके पैरेलल ओरिजिन से पास होती हुई एक और लाइन ड्रॉ करके। फिर यहाँ से हमारे जो डायरेक्शन कोसाइन होंगे उस लाइन के, वो सेम होंगे हमारे लास्ट लाइन से। और दोस्तों, कोई भी तीन नंबर जो कि प्रोपोर्शनल है लाइन के डायरेक्शन कोसाइन के, उसे हम डायरेक्शन रेशियो कहते हैं। यानी कि एक रेखा के दिक कोसाइन के समानुपाती संख्याओं को रेखा के दिक अनुपात कहते हैं। यदि एक रेखा के दिक कोसाइन एल एम एन है और उसके दिक अनुपात ए बी सी है तो किसी शून्येतर लेमडा बिलोंग्स टू are के लिए ए हमारा बराबर होगा लेमडा एल के, बी हमारा बराबर होगा लेमडा एम के और सी हमारा बराबर होगा लेमडा एन के। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर एक और केस देखेंगे जिसमें हमने ये माना है कि ए, बी और सी जो हैं वो हमारे डायरेक्शन रेशियो हैं, अर्थात दिक अनुपात है, और एल, एम और एन जो है वो हमारे डायरेक्शन कोसाइंस है, यानी कि दिक कोसाइन है। तब यहाँ से हमें मिल जाएगा कि L upon A is equals to M upon B is equals to N upon C is equals to K। यहाँ पर K हमने एक कांस्टेंट लिया है, जहाँ से कि हमें L की वैल्यू मिल जाएगी A के, M की वैल्यू मिल जाएगी B के और N की वैल्यू मिल जाएगी C के। और हम ये भी जानते हैं कि L square plus M square plus N square बराबर होता है वन के। तो यहाँ से जब हम वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमें मिल जाएगा k square multiplied by a square plus b square plus c square is equals to one. जहाँ से हम k की वैल्यू फाइंड करेंगे तो हमें ये मिल जाएगा plus minus one upon under root a square plus b square plus c square. और जब हमारे पास k की वैल्यू आ जाएगी तो हम L, M और N अर्थात जो डायरेक्शन कोसाइंस है हमारे लाइन के, उसकी वैल्यू भी आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास L की वैल्यू आ जाएगी plus minus one upon under root a square plus b square plus c square. Similarly m is equals to plus minus one upon under root a square plus b square plus c square. Similarly n is equals to plus minus one upon under root a square plus b square plus c square. तो दोस्तों यहाँ पर हमने ये देखा कि किसी रेखा के लिए यदि रेखा की दिक अनुपात ए बी सी है तो के ए के बी के सी जहाँ पर के शून्य के बराबर नहीं होगा, वो भी उनके दिक अनुपातों का एक समूह होगा।
इसलिए एक रेखा के दिक अनुपातों के दो समूह भी समानुपाती होते हैं, यानी कि two sets of direction ratios of a line are also proportional. चलिए दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक की ओर, जो कि है relation between the direction cosines of a line, यानी कि रेखा के दिक कोसाइन में संबंध। तो दोस्तों, स्क्रीन पर आपको एक्स वाई जेड प्लेन दिख रहा होगा, जिसमें कि हमने एक लाइन कंसीडर करी है आर एस, जिसके की डायरेक्शन कोसाइंस हैं एल, एम और एन। फिर हमने एक पॉइंट लिया है पी, जिसके की कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड। यहाँ पर अब हम ओरिजिन से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे आर एस के। फिर हम पी से एक्स अक्ष पर एक लंब खींचेंगे पी ए। तो आपको यहाँ पर एक ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा होगा, साथ ही उसका एक एंगल बनता हुआ दिख रहा होगा जो कि होगा अल्फा। अब यहाँ पर अगर आप ओपी को आर ले लेते हैं तो यहाँ से आपको कॉस अल्फा की वैल्यू मिलेगी ओ ए अपॉन ओ पी, जिससे कि हमें प्राप्त होगा x is equals to L R. X है हमारा ओ ए, आर है हमारा ओ पी और एल जैसा कि आप सब जानते हैं ये है हमारा डायरेक्शन कोसाइन। सिमिलरली हमें यहाँ से मिल जाएगा y is equals to M R and z is equals to N R. और जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x square plus y square plus z square is equals to r square multiplied by l square plus m square plus n square. अब जैसा कि आप सब जानते हैं x square plus y square plus z square बराबर होता है आर स्क्वायर के, तो यहाँ से हमें ये मिल जाएगा कि हमारा जो एल स्क्वायर है plus m square plus n square बराबर है वन के। तो दोस्तों ये है हमारे direction cosines of a line का लाइन का रिलेशन, जो कि है L square plus m square plus n square is equals to one. इसे हम बहुत ज्यादा जगह यूज करेंगे, इसलिए आप इसे हमेशा ध्यान में रखें कि direction cosines of a line का संबंध क्या है हमारे लाइन से। चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक की ओर, जो कि है दो बिंदुओं को मिलाने वाली रे-, रेखा की दिक कोसाइन, यानी कि direction cosines of a line passing through two points. तो दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, किसी दो दिए गए बिंदु से होकर जाने वाली केवल एक ही रेखा होती है, इसलिए हम दिए गए दो बिंदुओं से गुजरने वाली रेखा के दिक कोसाइन कुछ इस प्रकार से ज्ञात करते हैं। मान लीजिए हमने दो बिंदु लिया है P तथा Q, जिसके की कोऑर्डिनेट्स होंगे x1 y1 z1 और x2 y2 z2।
अब आप यहाँ पर मान लीजिए कि हमने रेखा PQ की जो दिक कोसाइन ली है, वो है L, M और N, जो कि X, Y और Z axis के साथ जो कोण बना रही है, वो है अल्फ़ा, बीटा और गामा। यहाँ पर अब हम P और Q से एक परपेंडिकुलर खींचेंगे, जो कि XY plane को R और S पर मिल रही होगी। फिर हम P से एक और लंब खींचेंगे, अर्थात परपेंडिकुलर खींचेंगे, जो कि QS को N पर मिल रही होगी। यहाँ पर अब आपको एक ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा होगा PNQ। अब उस ट्रायंगल में हमारा जो एंगल PQN है, वो है गामा। तो दोस्तों, यहाँ से हमें कॉस गामा की वैल्यू मिल जाएगी NQ upon PQ which is equals to Z2 minus Z1 upon PQ. Similarly cos beta की वैल्यू मिल जाएगी, जो कि होगा y2 minus y1 upon PQ. Similarly cos alpha की वैल्यू हमें मिल जाएगी x2 minus x one upon PQ. तो दोस्तों, दो बिंदुओं P तथा Q को जोड़ने वाली रेखाखंड PQ की दिक कोसाइन हमारे पास आ गई है, जो कि है जो कि है x2 minus x one upon PQ, y2 minus y one upon PQ, z2 minus z one upon PQ. अब हम PQ find कर सकते हैं using PQ is equals to under root x2 minus x one का whole square plus y2 minus y one का whole square plus z2 minus z one का होल स्क्वायर। तो दोस्तों, देखा आपने कि किस तरह से हम direction cosine of a line find करते हैं पासिंग थ्रू टू पॉइंट्स। चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं हमारे कुछ क्वेश्चंस की ओर, जो कि है, यदि एक रेखा x, y तथा z अक्षों की धनात्मक दिशा के साथ क्रमश 90 डिग्री, 60 डिग्री तथा 30 डिग्री का कोण बनाती है तो दिक कोसाइन ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों, इसका दिक कोसाइन ज्ञात करना बहुत ही आसान है। मान लीजिए कि यहाँ पर हमने जो दिक कोसाइन फाइंड करना है वो है L, M और N। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, L यहाँ पर हमारा बराबर हो जाएगा cos 90 degree के, जो कि बराबर होता है शून्य के। सिमिलरली m हो जाएगा हमारा बराबर cos 60 degree के, जिसकी वैल्यू होती है one upon two. Similarly n हो जाएगा हमारा cos 60 degree के बराबर, जिसकी वैल्यू होती है under root three upon two. तो दोस्तों, इस तरह से हम यहाँ पर दिक कोसाइन ज्ञात कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले उदाहरण की ओर, जो कि है x, y और z अक्षों की दिक कोसाइन ज्ञात कीजिए। आइए देखते हैं कि इसका दिक कोसाइन हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो दोस्तों, x axis जो है वो x, y और z axis के साथ में जो एंगल बनाती है वो है 0 डिग्री, 90 डिग्री और 90 डिग्री। इसलिए x axis का जो डायरेक्शन कोसाइन हो जाएगा वो हो जाएगा cos 0 degree, cos 90 degree and cos 90 degree, जो कि हो जाएगा 1 कॉमा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो के बराबर।
इसी तरह से y axis का जो डायरेक्शन कोसाइन होगा, वो हो जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो, क्योंकि y axis x, y और z axis के साथ जो एंगल बनाती है, वो होता है 90 degree, 0 degree and 90 degree. Similarly z axis के साथ में जो एंगल्स बनती हैं, वो है 90 degree 90 degree and 0 degree. तो उसके डायरेक्शन कोसाइन हमें मिल जाएँगे 0 कॉमा ज़ीरो कॉमा वन। तो दोस्तों, इसी चीज को हमने यहाँ पर लिखा है कि x अक्ष के साथ x, y और z अक्ष का जो कोण बनता है वो वो है शून्य डिग्री, नब्बे डिग्री और नब्बे डिग्री। इसलिए x अक्ष की दिक कोसाइन हो जाएगी एक कॉमा शून्य कॉमा शून्य तथा y अक्ष की जो दिक कोसाइन हो जाएगी वो हो जाएगी शून्य कॉमा एक कॉमा शून्य और साथ ही z अक्ष की जो दिक कोसाइन हो जाएगी वो हो जाएगा शून्य कॉमा शून्य कॉमा एक। तो दोस्तों, इस तरह से हम दिक कोसाइंस फाइंड करते हैं, यानी कि डायरेक्शन कोसाइंस फाइंड करते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारे आज की वीडियो समाप्त होती है। आज की वीडियो पर आधारित प्रश्न आपको आपकी एनसीईआरटी पुस्तक में मिल जाएँगे, जिन्हें आप जरूर हल कीजिएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने सीखा थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री अर्थात त्रिविमीय ज्यामिति की भूमिका, साथ ही रेखा के दिक कोसाइन और दिक अनुपात। हम हमारी अगली वीडियो में देखेंगे अंतरिक्ष में रेखा का समीकरण। धन्यवाद।